जम्मू कश्मीर अब आपको लिए चलेंगे, जहाँ पर आ, किस तरीके से लेफ्टिनेंट गवर्नर से बातचीत हुई है वो आपको दिखा देते हैं।
5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर का इतिहास बदला था। अनुच्छेद 370 हटाया गया और जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया। काफ़ी सारे लोगों के मन में एप्रहेंशन थे, क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन सरकार भी दूसरी तरफ ये सोच रही थी कि वो जम्मू कश्मीर के हालात को किस तरह काबू करेंगे। शायद यही कारण था कि प्रधानमंत्री ने अपने सबसे भरोसेमंद सिपा सालार गिरीश चंद्र मुर्मू जी को कश्मीर का पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया। हमारे साथ पहली बार किसी टेलीविज़न इंटरव्यू में नेशनल चैनल पर लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर के हैं, क्योंकि एक साल हो रहा है कश्मीर में जो तारीख बनी थी पिछले साल 5 अगस्त 2019 को। सर, जो आपको सरकार की तरफ से, हम कहें प्रधानमंत्री की तरफ से जो आपको बागडोर दी गई थी या जो आपको टास्क, मुश्किल टास्क दिया गया था, किस हद तक आप इस एक साल में पूरा कर पाए? क्या अड़चने आपको आई, क्या आप चाहते थे करना, क्या कर पाए और क्या नहीं कर पाए?
जैसे कि मैंने आपको बोलना चाहूँगा कि ऐसे कोई अड़चने नहीं है, सिवाय के कोरोना संक्रमण के कारण से थोड़ा सा तकलीफ हुई है। बाकी सारे काम जिस तरह का आशा रखा गया था उसी तरह काम हो रहा है। यहाँ ग्राउंड लेवल में खास काम था, यहाँ जिस प्रकार का विकास का कामों का तेज़ी लाना था उसमें काफ़ी तेज़ी आई है। और इस प्रकार का कामों का प्राइम मिनिस्टर पैकेज में जो पीएमडीपी पैकेज के नीचे कामों पहले हुआ था उसमें कई गुना अच्छा काम हुआ। पहले राष्ट्रपति शासन से पहले सिर्फ 27 प्रतिशत ही काम हुआ था, अभी उसका खर्चा 50 प्रतिशत हो गया है। सात प्रोजेक्ट पूरा हुआ था, अभी लगभग सत्रह प्रोजेक्ट पूरा हुआ और बाकी काम भी शुरू हो गया। जिस बड़े बड़े प्रोजेक्ट थे, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर थे थाउजेंड मेगावाट, कुछ इरिगेशन प्रोजेक्ट थे, ये काम भी शुरू हो गया जो बहुत पहले से वो पड़ा हुआ था। इसी तरह और भी प्रोजेक्ट्स थे, काफ़ी सारे प्रोजेक्ट जो लैंग्विशिंग प्रोजेक्ट कह रहे थे, तेईस सौ चौबीस सौ इस तरह का केसेस थे, उसमें से भी पाँच सौ छः काम अभी हम लोग ने पूरा कर लिया और बाकी काम भी बहुत तेज़ी से चल रहा है। बैक टू विलेज प्रोग्राम में लोगों का पार्टिसिपेशन में कम से कम बीस हज़ार छोटे छोटे कामों का आइडेंटिफाई किया गया था, इसमें से भी छः हज़ार काम पूरा हो चुका है और बाकी भी तेज़ी गति में चल रहा है। Actually back to village last हुआ था नवंबर में, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक बाद में कोरोना का संक्रमण आ गया है, फिर भी ये काम चलते रहा।
यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक साल से बच्चे लोग सब घरों में बैठे हुए हैं। एक तो हुआ पढ़ाई जो पूरी तरह से प्रभावित है, उसमें भी इंटरनेट से जो ऑनलाइन क्लासेस देश और दुनिया में चल रही हैं, कश्मीर में वो भी नहीं हो पा रहा है, अभी भी हाई स्पीड इंटरनेट बैन है। और साथ ही साथ पर्यटन, पर्यटन पे इकनॉमी जो है पूरी कश्मीर की खास तौर से डिपेंडेंट है। और
आपने सही कहा, पर्यटन में यहाँ करीब करीब 20-25 परसेंट उसका जीडीपी का कंट्रीब्यूशन है सबसे ज़्यादा खेतीबाड़ी से या कृषि से आ रहा है, कृषि और उसके एक्टिविटीज़ के साथ पर्यटन में भी है। ये संक्रमण के कारण ज़्यादा इसमें असर पड़ा हुआ है। और जैसे बच्चों की बात की है, इसके लिए हमने यूनिवर्सिटी वगैरह के में हाई स्पीड ब्रॉडबैंड के लिए व्यवस्था किया था। बच्चों के लिए स्टडी मटेरियल पेन ड्राइव या सीडी में देने के लिए भी किया था। वर्चुअल क्लासेस भी कुछ जगह में हम लोगों ने चालू किया था, जिसमें इस तरह का डेडिकेटेड सुविधा, चैनल का सुविधा हो।